अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। ये मेरा पहला लेक्चर है जिसमें मैं डिस्कस करूँगी asexual reproduction in Oedogonium. Asexual reproduction in Oedogonium किस तरीके से होती है वो मैं सारा समझाऊँगी। इसमें ना जैसे मैंने आप लोगों को पहले बताया था कि Oedogonium reproduce by three ways vegetative reproduction, asexual reproduction and sexual reproduction. Vegetative reproduction मैंने आप लोगों को पढ़ा दी थी, तो आज मैं आप लोगों को पढ़ाऊँगी asexual reproduction. Asexual reproduction by the means of zoospore. Zoospores जैसा कि उसके नाम से ही लग रहा है, these are motile spores. Asexual spores होंगे, मोटाइल स्पोर्स होंगे और ये क्या है, ओडोगोनियम की प्लांट बॉडी डेवलप करेंगे। ठीक है, यानी में यानी कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इसमें सेक्सेस इन्वॉल्व नहीं होंगे। मैकेनिज्म क्या है इसके बनने का, मैकेनिज्म ऑफ जूओस्पोर फॉर्मेशन। कुछ मैं आप लोगों को ना इसकी बातें जो सी हैं मतलब बुक में से रीड आउट करके बताऊंगी ताकि आप लोगों को अच्छी तरह समझ आ जाए। तो मैकेनिज्म ऑफ जूओस्पोर क्या होगा, nucleus of zoosporangium move towards one side and the entire protoplast contract into a rounded और ओवल मास। ठीक है, एज I discuss मैंने आप लोगों को ना पहले एक चीज़ बतानी है कि इसका आप लोग शायद भूल चुके हों, इसका यानी कि प्लांट बॉडी कैसी है। ये देखिए इसकी प्लांट बॉडी है फिलामेंटस फॉर्म में है, सिंगल फिलामेंट भी हो सकते हैं, ज़्यादा फिलामेंट भी फॉर्म हो, हो सकते हैं। ठीक है, लेकिन ये क्या है, फिलामेंटस फॉर्म में है। ऊपर वाला सेल जो सा था वो मैंने आप लोगों को बताया था कि एपिकल सेल होता है, लोअर वाला सेल जो सा होता है होल्ड फास्ट होता है, अंदर वाले सेल्स को हम कहते हैं इंटरकैलरी सेल्स। जो इंटरकैलरी सेल्स होते हैं इनमें कुछ ख़ास किस्म के सेल्स होते हैं जिनके अंदर ये ना रिंग्स की फॉर्म में चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई थी कि ये रिंग्स बनते हैं। इन सेल्स को हम कहते हैं कैप सेल्स। क्या कहते हैं, कैप सेल्स। इनके अंदर कैप्स बनती होती हैं। तो ये कैप सेल्स मैंने आप लोगों को बताया था ये बिहेव करेंगे एज द रिप्रोडक्टिव सेल्स। अब रिप्रोडक्टिव सेल्स यानी कि ये या तो फिर जूओस्पोर्स बना सकते हैं, यानी जूओस्पोरेंजियम बनेगी इन सेल्स के अंदर, या इनमें क्या बनेगा, ओगोनिया और एंथ्रीडिया। ठीक है, समझ लगे इस चीज़ की, ओगोनिया एंड एंथ्रीडिया। तो इस जैसा कि हम लोग जूओस्पोर्स फॉर्मेशन पढ़ रहे हैं यानी कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन पढ़ रहे हैं, तो फिर आज सिर्फ मैं आप लोगों को बताऊंगी कि इन कैप सेल्स के अंदर रिप्रोडक्शन कैसे होगी। ठीक है, कोई भी कैप सेल बिहेव करेगा जूओस्पोरेंजियम के तौर पे। किसके तौर पे बिहेव करेगा, जूओस्पोरेंजियम के तौर पे। ठीक है, अब ये कैसे करेगा, the nucleus of the The nucleus of the zoospore move toward one side and the entire protoplast contract into rounded or oval mass. अब ये देखिए, ये एक जो सा सेल था, कैप सेल था, ठीक है, इसका एक जो सा है मास जो सा है वो एक तरफ।